अगर आप जानना चाहते हैं कि जून मंत में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपकी एनरजीज होंगी, क्या आपके पार्टनर की एनरजीज रहेंगी, कैसे छोटी-छोटी सी चीजों का खायाल रखके, आप जून मंत की एनरजीज को बदल सकते हैं, अपनी लोगों के लिए जून 2023 की love tarot reading है और इस reading को आप किसी भी sign के हिसाब से देख सकते हैं फिर चाहें वह आपका लगन हो आपके नाम के हिसाब सिराशी हो आपका moon sign हो या फिर आपका sun sign हो तो इंतजार किस बात का है चलिए जी आपकी love life June month के लिए देखते हैं तो चलिए Esther जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कि जून 2023 में आपकी लग लाइफ कैसी रहेगी। मेपास यहां पे तीन सेट अफ कार्ड हैं। फर्स सेट में हम आपके अनरजीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके पार्टनर की अनरजीज देखेंगे और फर्स सेट में हम देखेंगे कि फाइनली जून मन्त में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं जेमिनीज और आपके लिए आप इस सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फाइव ऑफ वान्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से जून स्टार्टिंग में एक कॉन्फिक्टिंग सी एनरजीज आप महसूस कर रहे हैं। कुछ के लिए ये कॉन्फिक्ट, ये उल्जन, ये दुविधा इंटर्नल रह रही है। यानि कि होता है न कभी-कभी हमें लगता है कि ये काम करें, ना करें और इसी चीज़ को लेकर एक कॉन्फिक्ट रहता है, दिखिए जो एक चीज मेरे माइंड में आई, मैंने कहा, सब के लिए डिफरेंट रीजन्स की वजए से या तो एक इंटर्नल कॉन्फिक्ट रह रह रही है या फिर एक्स्टर्नल छोटे-मोटे इशूज, छोटे-मोटे मसले रह रहे हैं, जो आपको किसी लेवल पर परिशान कर रहे हैं, क्योंकि ये माइनर आरकाना का का काड है, तो माइनर चीज़ें जाधा रहती हुई दिख रही हैं, दीपर लेवल के लिए इन्वीटेशन से रिलेटिट भी लिटरली एक कान्फिलिक्ट रह सकता है, क्योंकि इन्वीटेशन ओफ लाव फाइव वाण्स के नीचे है, अब ये भी देखे थोड़ा-थोड़ा सब के लिए डिफर करेगा, वो जमनीज के लिए हो सकता है, कि आप अपने पार्टनर को किसी चीज के लिए इन्वाइट करना चाहा रहे हैं, या फिर आक्शन इनिशेटिव लेना चाहा रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं, नहीं ले रहे हैं, इसलिए एक कान्फिलिक्टिंग सी अनर्जी आप महसूस कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आपको ऐसा लग रहा ह यहाँ पे कही चारियट रिवर्स का कार्ड भी इसी चीज को और कन्फर्म करता है कि आप चीजों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर बहुत confidently, बहुत assertively आगे बढ़ना चाहा रहे हैं लेकिन नहीं पढ़ पा रहे हैं या नहीं बढ़ रहे हैं और देखें सब के लिए different reasons रहेंगे लेकिन यहाँ पर चारियट रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप उतना confident, उतना sure कुछ चीजों को लेकर, पार्टनर को लेकर या फिर इस relationship को लेकर नहीं हो रहे हैं हाला कि देखें deeper level के लिए dreaming of you and true love के cards बहुत ही clearly कहते हैं कि आपके मन में आपके partner के लिए बहुत प्यार है, बहुत महबत है, आप उनके ख्वाब देखते हैं, आप उनके बारे में सोचते हैं, in fact आपको ऐसा भी लग सकता है कि एक सच्ची महबत आपने अपने partner से की है य आप नहीं ले रहे हैं या फिर नहीं ले पा रहे हैं, यहाँ पर eight of pentacles reverse का card एक दो चीज़ें कहता है, कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने professional front, अपने work front पे, career पे बहुत जादा focus करना चाहा रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे आपने इस relationship के लिए बहुत effort action लिए और आपके partner की तरफ से आपको response नहीं मिला, और कहीं you know June end में आपको ऐसे लग सकता है, बस बहुत हो गया, अब और action initiatives या फिर अब और effort, अब और महनत आप नहीं करना चाहा रहे हैं, अब देखते हैं Gemini's की आपके partner की energies हैं, तो आपके partner के लिए देखिए, यहाँ सबसे पहला card है justice reverse, और यह card कहता है कि आपके partner या तो कोई decision लेना चाहा रहे हैं, कोई choice लेना चाहा रहे हैं, या फिर otherwise भी किसी चीज़ को लेकर two minds में रह रहे हैं, और बहुत logically चीज़ों को deal करना चाहा रहे हैं, बहुत mind से हर चीज़ के pros and cons को वह करते हुए दिख रहे ह deeper level के लिए integrity का card भी कहीं, इसी चीज़ को confirm करता है कि कहीं right and wrong, honesty, loyalty के point of view से बहुत जादा चीज़ों को वह वे कर रहे हैं, यहाँ पर दिखिए integrity सब जमिनीज के partner के लिए differ करेगा, कुछ जमिनीज के partner के लिए हो सकता उनको ऐसा लग रहा है कि भाई, वो खुद के साथ इत maintain करना चाहा रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि जमिनीज आपके partner को लग रहा है कि आपके साथ वो किसी भी level पे, किसी भी तरीके से उतने honest नहीं रहे और कुछ के लिए हो सकता है, जमिनीज आपके partner को लग रहा है कि आप उनके साथ उतने honest नहीं हुए, तो देखिए का काड एक और चीज कहता है आपके पार्टनर को ऐसा लग रहा है कि बहुत चीजें कहीं फियर नहीं रह रही हैं किसी लेविल पे किसी तरीके का एक इंजस्टिस आपके पार्टनर महसूस कर रहे हैं अभी मैंने आपको बताया या तो देखिए उनको अपनी तरफ से लग रहा है कि वो आपके साथ उतना फियर नहीं रहे आपके साथ उतना जस्टिस नहीं कर पाए या फिर आपकी तरफ से उनको लग रहा है कि आप इतने फि फियर वो महसूस कर रहे हैं, बहुत emotional हो रहे हैं, बहुत sentimental हो रहे हैं, in fact मैं कहूंगे emotions, feelings बहुत उनको overpower कर रहे हैं, यहाँ आपर देखिए nine of wands reverse का card भी कहीं एक fear insecurity की बात करता है, जहाँ पर literally जेमिनी आपके partner को ऐसा लग सकता है, बस अब ठक गए, अब और stamina नहीं है, अ और हिम्मत नहीं है, आगे बढ़ने के लिए, कुछ चीजों के लिए continue करने के लिए, यह भी सब जेमिनी इसके partner के लिए differ करेगा, कुछ के लिए हो सकता है कि इस relationship में आगे बढ़ने के लिए, वो एक ठकावत महसूस कर रहे हैं, उनको लग रहा है कि उतना stamina नहीं है, और दिखे जमिनीज मैं यह बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि आपके partner break up कर रहे हैं, please I am not saying की break up कर रहे हैं, मैं यह कह रही हूँ आपको कि उतना एक enthusiasm, excitement आगे बढ़ने के लिए वो नहीं महसूस कर रहे हैं, उनका enthusiasm, excitement लो रह रहा है, कहीं उतना एक strength, courage नहीं महसूस कर रहे हैं, कहीं एक give up करना चाहा रहे हैं, या फिर एक ऐसी सी energies हैं कि बस अब बहुत हो गया, अब और नहीं हो पाएगा, और दिखिए again इसका मतलब यह नहीं है कि उनके मन में आपके लिए कोई feeling या emotion नहीं है, यहाँ पे phantom lover fantasy and partnership के cards बहुत ही clearly कहते हैं, कि वो आपको fantasize करते है वो आपके बारे में सोचते हैं, वो आपके ख्वाब देखते हैं और आपके साथ हमेशा के लिए एक togetherness चाहते हैं, companionship चाहते हैं, यहाँ पे कुछ Geminis के partner के लिए literally हो सकता है कि आपके साथ marriage, living या फिर किसी भी level पे commitment हो चाहा रहे हैं, तो देखिए अगर हम broader level के लिए द बहुत एक love, प्यार, महबत महसूस कर रहे हैं और आपके partner भी कहीं एक बहुत love, प्यार, महबत आपके लिए महसूस कर रहे हैं, surface level के लिए दिखिए जो आप deeper level के लिए महसूस कर रहे हैं, उससे differ आपकी energies दिख रहे हैं और आपके partner के लिए भी similarly surface level के लिए differ energies दिख रहे ह अब दिखते हैं जमेनीज की फाइनली जून मन्त में क्या हो रहा है तो दिखें सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फाइर इन मैं सूल तो फिर से मन ही मन बहुत एक एंथूसियाजम है एकसाइटमेंट है, हाई एनरजी लेवल है आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए passionate energies हैं लेकिन surface level के लिए एक inaction वाली energies हैं एक indecisiveness है और आप दोनों के cards देखें तो कहीं जून मन्त की energies इसको confirm भी करती हैं और आपके partner के लिए तो देखिए आपे clearly मैंने कहा भी था कि inaction या फिर indecision वाली energies हैं जहाँ पर कोई decision, कोई choice लेना चाहा रहे हैं नहीं ले पा रहे हैं और ये card भी उसी चीज़ को confirm करता है और कहीं देखिए आप दोनों ही कुछ चीज़ों के लिए आँखों में पट्टी बांदे हुए हैं यानि कि देख के अंदिखा कर रहे हैं, सुन के अंसुना कर रहे हैं और दिखिए बाकी के दोनों cards ये temperance and two of pentacles reverse के cards कहते हैं कि एक balance आप दोनों maintain करना चाहा रहे हैं, balance नहीं maintain कर पा रहे हैं, कोई चीज़ जरुरत से ज़ादा कर रहे हैं या फिर जरुरत से कम कर रहे हैं और कहीं देखिए एक union भी आप लोग चाहते हुए दिख रहे हैं, न two number का card कहीं decision choices की बात करता है, तो बहुत ज़ादा मुझे दिख रहा है Gemini's की June month में कोई decision, कोई choice आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक लेना चाहा रहे हैं और उसी के लिए ही या otherwise भी कुछ चीज़ों को देख के अंदेखा कर रहे हैं, सुन के अंसुना कर रहे हैं, क बहुत एक fluctuating सी energies हैं, in and out वाली energies हैं, कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप Gemini's हैं आपके partner ना तो पूरी तरीके से इस relationship में आ रहे हैं, ना ही पूरी तरीके से इस relationship से जा रहे हैं, तो दिखिए in and out वाली energies, again fluctuating energies रहती हुई दिख रही हैं, थोड़ा सा balance maintain करके जो भी ज focus करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, and deeper level के लिए lip service and interference के cards कहते हैं, आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को ऐसा भी लग सकता है कि भी बाते तो बहुत कर रहे हैं, लेकिन concrete level पे कुछ नहीं हो रहा है, realistic steps, practical steps नहीं ले रहे हैं, जो भी चाह रहे हैं उसको पूर करने के लिए, and interference का card कहता है कि किसी भी इनसान की तरफ से या फिर किसी भी तरीके की एक interference भी इस relationship में रहते हुए दिख रही है, जिसकी वज़े से भी ये balance खराब होता हुआ दिख रहा है, जिसकी वज़े से भी कहीं यूनों एक moderation में चीज़े नहीं रह रहे हैं, तो ये आप लगों के लिए जून 2023 की लफ टारो रीटिंग और अगर ये रीटिंग आपके साथ resonate करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को like, share और subscribe ज़रूर करें